आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन गिवन है, स्टेटमेंट वन है हमारे पास, six different balls are put in three different boxes so no box being empty. The probability of putting the balls in boxes in equal number is one by six. और स्टेटमेंट टू हमारे पास है, six letters are posted in three letter boxes, the probability that no letter box remains empty is twenty by twenty seven. तो, तो हमें यहाँ पे बताना है कि दोनों में से कौन से स्टेटमेंट्स ट्रू हैं और कौन से फॉल्स हैं, सो हमें बताना है। तो यहाँ से हम लोगों के पास क्या आ जाएगा, total number of ways, total number of ways to, total number of ways to distribute, total number of ways to distribute the balls, distribute the balls so that, so that no box remains empty, no box remains empty. तो क्या आ जाएगा हमारे पास, तो ये हमारे पास आ जाएगा, जैसा कि हम जानते हैं टोटल जो छः है उसको हम लोग वन वन फोर या तो, या तो और क्या ले सकते हैं, टू वन थ्री ले सकते हैं, और हम लोग ले सकते हैं टू टू टू। ये आ गया हमारे पास। So this will be equal to total कितने आ जाएंगे यहाँ से, इसको हम लोग थ्री फैक्टोरियल वेज में अरेंज कर सकते हैं, सॉरी थ्री वे थ्री फैक्टोरियल हो गया तो three factorial by two factorial हो जाएगा क्योंकि इसमें दो रिपीटेड है, और into, into six C one into six C one into और क्या आ जाएगा हमारे पास वन है फिर से, तो ये आ जाएगा five C one into four C four, ये हो जाएगा। इसको हम लोग इतने तरीके से चूज कर सकते हैं। यहाँ आ जाएगा थ्री फैक्टोरियल इंटू दो, तीनों अलग अलग हैं तो इसमें हम लोग कोई चीज़ से डिवाइड नहीं करेंगे, into six C two, six C two into six C two into उसके बाद क्या पाँच बच जाएगा, सॉरी चार बच जाएगा, तो फोर सी वन इंटू और क्या आ जाएगा थ्री, थ्री सी थ्री, ये हो जाएगा, प्लस, प्लस क्या आ जाएगा यहाँ पे जो हम लोग देखें तीनों एक ही है तो ये हो जाएगा डायरेक्ट तीनों को हम लोग अरेंज कर सकते हैं, six C two into, into में आज सॉरी इंटू होगा ये six C two into four C two, four C two into two C two हो जाएगा। So what we are getting from here के पास ये क्या आ जाएगा, this will be equal to, यहाँ से अगर हम लोग देखें तो three factorial by two factorial क्या आ जाएगा हमारे पास, या यहाँ से three into two into one लिखेंगे और टू फैक्टोरियल का टू इंटू वन लिखेंगे तो टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ बच जाएगा नाइन, ये नाइन्टी हो जाएगा क्योंकि सिक्स फाइव जा फोर, सिक्स फाइव जा thirty, thirty into three is ninety plus six, three factorial six होगा into six into five by two into four हो जाएगा और प्लस प्लस क्या आ जाएगा हम लोगों के पास, सिक्स सी टू को six into five by two, four C two को four into three by two और टू सी टू वन हो जाएगा। So this will be equal to ninety plus ये यहाँ टू से थ्री टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो थ्री फाइव जब fifteen into four that is sixty, तो six into sixty that will be three sixty plus two से थ्री टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा और ये टू से टू टाइम्स में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हम लोगों के पास थ्री फाइव जब फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा ninety. So this will be equal to five forty. Now what we can do from here, this will, यहाँ से अगर हम लोग देखें तो रिक्वायर्ड PROBABILITY जो है हम लोगों के पास वो क्या आ जाएगा, required PROBABILITY will be equal to, required PROBABILITY क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा नाइन्टी है ये हम लोगों के पास, जो हम लोगों के पास बोला जा रहा है तीनों इक्वल होने चाहिए, उसका नंबर नाइन्टी है, तीनों इक्वल वाला है नाइन्टी है हम लोगों के पास, तो यहाँ से आ जाएगा ninety by total number is five forty, तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स फाइव फोर्टी हो गया, तो ninety by five forty that will be one by six. That means जो हमें स्टेटमेंट वन दिया गया था, स्टेटमेंट वन जो हमें यहाँ पे दिया गया है, क्या है स्टेटमेंट वन जो है वो करेक्ट हो गया। स्टेटमेंट टू देखते हैं, six letters are posted in three letter boxes, the probability that no letter box remains empty is twenty by twenty seven. तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, सिक्स लेटर्स है और उसको तीन लेटर बॉक्सेस में पोस्ट किया जा रहा है। तो यहाँ अगर हम लोग देखें तो six different balls are put in three different boxes, लेकिन यहाँ सिक्स लेटर्स जो है वो पोस्ट किए जा रहे हैं थ्री लेटर बॉक्सेस में, यहाँ डिफरेंट है या सेम है इस पर कुछ भी नहीं दिया गया है। तो ये दोनों का जो हम लोगों के पास है वो अलग-अलग होगा। तो यहाँ से हम लोग देख लेते हैं putting balls in boxes is equal to one by six दिया हुआ है और यहाँ दिया हुआ है no letter box remains empty, no letter box remains empty is twenty by twenty seven. तो क्या आ जाएगा हम लोगों के पास, यहाँ लेटर्स है और पिछले में बॉल्स था, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, we can write this as, ये आ जाएगा हम लोगों के पास total number of, total number of ways, total number of ways such that, such that no letter box, no letter box remains empty, no letter box remains empty. ये कितना हो जाएगा, this will be equal to, यहाँ से आ जाएगा हम लोगों के पास, यहाँ से क्या हम लोग कर सकते हैं, जैसा कि हमें गिवन था उसके अकॉर्डिंग हम लोग लिख सकते हैं, six letters box are posted in two different boxes है, तो ये आ जाएगा this will be equal to putting, putting, putting six different, putting six different balls, six different balls in three, three different boxes, three different boxes.
इसके इक्वल हो जाएगा वो, no, no letter box remains empty. तो क्या आ जाएगा हम लोगों के पास ये, this implies that 1 1 4 ये ले सकते हैं हम लोग, और क्या ले सकते हैं हम लोग, similar to above condition 2 1 3 ये ले सकते हैं, एंड 2 2 2 ले सकते हैं, जैसा कि हमने ऊपर लिया था फर्स्ट केस में, वही हम लोग यहाँ भी ले सकते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 540, जैसा कि पहले आया था वैसे ही यहाँ भी 540 आ जाएगा। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, but total number of, total number of ways of, total number of ways of arranging, putting six letter box, six, sorry, six letters in three different, three different boxes, ये क्या आ जाएगा हम लोगों के पास, ये आ जाएगा 6 लेटर को हम लोग 3 डिफरेंट बॉक्स में डाल रहे हैं, तो first letter, sorry, first box में हम लोग कितने लेटर्स डाल सकते हैं, 6। सिमिलरली इसी तरह से हम लोग तीन चार जितने भी हम लोगों के पास बॉक्सेस है उनमें हम लोग छः छः लेटर डाल सकते हैं, तो ये 3 टू द पावर 6 हो जाएगा, that will be 729। So required probability क्या आ जाएगा यहाँ से, 540 divided by total number of outcomes is 729, so 540 by 729, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा 20 टाइम्स में 27 से, और ये कैंसिल आउट हो जाएगा 27 टाइम्स में। So this will be equal to 20 by 27। That means दोनों ही जो हम लोगों के पास गिवन है that are correct, but statement 1 is not a explanation of statement 2। That means ये जो हम लोगों के पास ऑप्शन बी है, statement 1 is true, statement 2 is true, ये करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।